हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं सीईटी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आपको क्या करना है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कर देना है। आज का पहला क्वेश्चन है, मारवाड़ के पंच पीरों में कौन सम्मिलित नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। मारवाड़ के अंदर जो पांच पीर हैं उनमें से इनमें से कौन सा शामिल नहीं है, यानी कि लोक देवता के नाम दिए गए हैं, उनमें से हमें देखना है कौन पांच पीरों में शामिल नहीं है। तो एक नंबर पर है गोगा जी, दो नंबर पर है मेहा जी, तीन नंबर पर है रामदेव जी और चार नंबर पर है तेजा जी। तो इसका सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। इसका सही आंसर रहने वाला है तेजा जी। दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है, अभी भी पूछने के बहुत सारे चांस है इसके, क्योंकि तेजा जी हैं वो सभी जानते हैं कि तेजाजी को पूजा जाता है, सबसे ज़्यादा जो अभी नाम है वो तेजाजी का लिया जाता है, लेकिन ये पांच पीरों में शामिल नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। तो गोगा जी, रामदेव जी, तेजाजी सब लोग इसका अगर नहीं पढ़ के जाते हैं वो मेहाजी आंसर करते हैं, लेकिन मेहाजी पांच पीरों में शामिल है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर तेजाजी इसका सही आंसर होगा जो पांच पीरों में शामिल नहीं है। अगला क्वेश्चन है, सेना के जवानों में श्रेय देवी कौन सी है? सेना के जवानों में यानी कि जो मिलिट्री है, आर्मी है, उसके अंदर भी एक जो श्रेय देवी रहती है, तो वो कौन है? एक नंबर पर है, एक नंबर पर है खोड़ियार देवी, दो नंबर तनोटिया देवी, तीन नंबर करणी माता और चार नंबर पर है अंबा माता। तो इसका जो सही आंसर है, सेना के जवानों में श्रेय देवी है वो जैसलमेर के अंदर है तनोटिया देवी। तो दो नंबर आंसर इसका सही हो जाएगा तनोटिया देवी। अगला क्वेश्चन है, मीणा जनजाति के लोग किस देवता की झूठी कसम नहीं खाते हैं? तो कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है ये क्वेश्चन कि मीणा जाति के लोग हैं वो किस देवता की झूठी कसम नहीं खाते हैं। एक नंबर भूरिया बाबा, दो नंबर देव बाबा, तीन नंबर रामदेव बाबा और चार नंबर पर है सभी आ, सभी की। तो इसका सही आंसर है भूरिया बाबा। भूरिया बाबा की जो मीणा जनजाति है ये झूठी कसम नहीं खाती है भूरिया बाबा की, तो एक नंबर ऑप्शन सही होगा भूरिया बाबा। अगला दो नंबर क्वेश्चन है, रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी वह स्थान कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद भी रखना है आपको कि रामदेव जी ने जो जीवित समाधि ली थी, रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी और हमारे राजस्थान के अंदर कहाँ पर ली थी? तो एक नंबर है राम सरोवर रुणीचा, दो नंबर है गोगामेड़ी भादरा, तीन नंबर पर है सुरसर अजमेर और चार नंबर पर है पोकरण जैसलमेर। तो आपको याद रखना है राम सरोवर रुणीचा। रुणीचा नाम आपने सुना होगा रामदेव जी के लिए, तो रुणीचा इसका सही आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी। एक नंबर ऑप्शन सही होगा रा, राम सरोवर रुणीचा। अगला क्वेश्चन है, खरनाल नागौर का संबंध किस लोक देवता से? खरनाल नाम आपने सुना होगा, गोगा जी, एक दो नंबर मेहा जी, तीन नंबर तेजा जी और चार नंबर पर है हड़बू जी। तो इसका जो सही आंसर है वो है दोस्तों तेजा जी। खड़नाल के अपने जो तेजा जी हैं वो पूजे जाते हैं। नागौर जिले के अंदर है खड़नाल और ये एक लोक देवता है तेजा जी। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा तेजा जी। अगला क्वेश्चन है, तिलवाड़ा बाड़मेर में किस लोक देवता का मेला भरता है? तिलवाड़ा कहाँ पर है? बाड़मेर में है। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तिलवाड़ा कहाँ पर है? तो बाड़मेर में है। तो यहाँ के जो लोक देवता है वो कौन है? एक नंबर है वीर कल्ला जी, दो नंबर रामदेव जी, तीन नंबर देवनारायण जी और चार नंबर पर मल्लीनाथ जी। इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट में जरूर बता देना, क्योंकि जो तिलवाड़ा का नाम आते ही आपको क्या देखना है? मल्लीनाथ जी देखना है। मल्लीनाथ जी इसका सही आंसर है, क्योंकि तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर मल्लीनाथ जी का मेला बढ़ता है। चार नंबर ऑप्शन सही होगा मल्लीनाथ जी, तिलवाड़ा बाड़मेर। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर के भाटी शासकों की कुलदेवी कौन है? जैसलमेर के अंदर आपको पता है भाटी शासक थे, उनकी कुलदेवी कौन है? तो एक नंबर तनोटिया माता, दो नंबर करणी माता, तीन नंबर स्वांगिया माता और चार नंबर पर है छींक माता। तो जो भाटी थे उनके लिए जैसलमेर के अंदर जो कुलदेवी है वो है स्वांगिया माता। स्वांगिया जी है ना, वो भाटी शासकों की कुलदेवी है जैसलमेर के। बाकी जैसलमेर में तनोटिया माता भी है जो सेना की एक श्रेय देवी है। तो इसका आंसर स्वांगिया जी है। अगला क्वेश्चन है, करणी माता का मंदिर कहाँ पर है? करणी माता कहाँ पर है? तो एक नंबर देशनोक बीकानेर, दो नंबर कोलायत बीकानेर, तीन नंबर लोद्रवा जैसलमेर, चार नंबर इनमें से कोई नहीं। तो करणी माता आपका आपको पता है जो सफेद चूहे हैं, चूहे वाली देवी भी बोला जाता है। देशनोक बीकानेर के अंदर है करणी माता। एक नंबर ऑप्शन सही होगा देशनोक बीकानेर। अगला क्वेश्चन है, ऊँटों के देवता के रूप में कौन देव है वो लोकप्रिय है? ऊँटों के देवता, ऊँटा वाले देवता कौन है? ऊँट के देवता माने जाते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। एक नंबर तेजा जी, दो नंबर पाबू जी, तीन नंबर अड़बू जी और चार नंबर पर है मेहा जी। तो इसका सही आंसर है पाबू जी। पाबू जी को आज भी ऊँटों के लिए पूजा जाता है, ऊँटों के देवता है। तो दो नंबर ऑप्शन सही होगा पाबू जी। अगला क्वेश्चन है, चार हाथ वाले देवता के रूप में कौन विख्यात है? कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया, जो नहीं पढ़ करके जाते हैं उन्हें नहीं पता होता है। चार हाथ नाम आते ही उनके कन्फ्यूज हो जाता है कि चार हाथ वाले भी कोई देवता है क्या। तो इसका जो सही आंसर है वो हम देखते हैं। पहला ऑप्शन है वीर तेजा जी, दो नंबर वीर फतेह जी, तीन नंबर पर है वीर कल्ला जी और चार नंबर पर है वीर झुंझार जी। तो इसका सही आंसर है वीर कल्ला जी। वीर कल्ला जी के चार हाथ क्यों थे? क्योंकि ये युद्ध में है वो एक दूसरे के ऊपर जो बैठ करके युद्ध किया था इन्होंने, तो ये एक चार हाथ वाले देवता के रूप में पूजे जाते हैं वीर कल्ला जी। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूमि के देवता के रूप में कौन लोकप्रिय है? तो भूमि के देवता कौन है? एक नंबर भूरिया बाबा, दो नंबर भोमिया जी, तीन नंबर देव बाबा, चार नंबर पर है बग्गा जी। तो भोमिया जी को याद किया जाता है। खेजड़ी के नीचे इनका जो थान बनाया जाता है, मंदिर बनाया जाता है, भूमि के देवता के रूप में पूजे जाते हैं भोमिया जी। दो नंबर ऑप्शन सही होगा भोमिया जी। अगला जो क्वेश्चन है वो है कौन सा युगम असंगत है? गोगा जी कहाँ पर है? ददरेवा चूरू में है, ठीक है। तेजा जी खरनाल नागौर में है। पाबू जी कोलमुंड फलोदी में है, जोधपुर में है, ठीक है। देव बाबा मलानी बाड़मेर में नहीं है, मलानी बाड़मेर में देव बाबा नहीं है, तो चार नंबर इसका असंगत है। अगला क्वेश्चन है, सांप्रदायिक सद्भावना के लिए सुविख्यात मेला कौन सा है? गोगा जी का और रामदेव जी का, दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं हमें, तो रामदेव जी इसका सही आंसर होगा। रामदेव जी का मेला वो एक सांप्रदायिक सद्भावना का मेला है, क्योंकि यहाँ पर हिंदू भी जाते हैं और मुसलमान भी जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, वह स्थान जिसे प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, प्राचीन भारत का टाटा नगर, वो भी राजस्थान के अंदर। एक नंबर है तिलवाड़ा बाड़मेर, दो नंबर नगर टोंक, तीन नंबर रेड टोंक और चार नंबर पर है नगरी चित्तौड़गढ़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेड टोंक को प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं, तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान की खुदाई में शुंग एवं कुषाणकालिक सभ्यता के अवशेष मिले हैं? किस स्थान पर खुदाई में शुंग व कुषाणकालिक सभ्यता के अवशेष मिले हैं? एक नंबर नगरी, दो नंबर जोधपुरा, तीन नंबर सुनारी, चार नंबर पर है विराट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जोधपुरा में। जो खुदाई की गई है जोधपुरा के अंदर, वहाँ पर शुंग व कुषाणकालिक सभ्यता के अवशेष मिले, दो नंबर ऑप्शन सही होगा जोधपुरा। अगला क्वेश्चन है, बिज्जक की पहाड़ी, भीमजी की डूंगरी एवं महादेव जी की डूंगरी किस जिले में अवस्थित है? बिज्जक की पहाड़ी, बिज्जक की पहाड़ी, भीमजी की डूंगरी और जो महादेव जी की डूंगरी है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो एक नंबर जयपुर, दो नंबर अलवर, तीन नंबर भरतपुर, चार नंबर पर है दौसा। तो इसका सही आंसर है जयपुर। जयपुर के अंदर है, ठीक है। बिज्जक की पहाड़ी है, भीमजी की डूंगरी है और महादेव जी की जो डूंगरी है ये जयपुर जिले में है। एक नंबर ऑप्शन सही होगा जयपुर। अगला जो क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्राचीन भारत का, भारत के प्राचीन जो टाटा नगर के नाम से विख्यात राज्य के पुरातात्विक स्थल रेड टोंक में किसका एशिया का सबसे बड़ा भंडार मिला है? तो हमने अभी देखा था प्राचीन भारत का टाटा नगर रेड टोंक है, ये हमें क्वेश्चन में दे रखा है और ये एशिया का सबसे बड़ा भंडार यहाँ पर मिला है, तो वो कौन सा है? एक नंबर प्राचीन लोहे सामग्री, दो नंबर प्राचीन सिक्के, तीन नंबर कांस्य बर्तन और चार नंबर पर है मण मूर्तियाँ। तो इसका सही आंसर है प्राचीन लोहे सामग्रियाँ मिली हैं, लोहे के कई सामग्रियाँ मिली हैं। प्राचीन भारत का जो टाटा नगर है रेड टोंक, वहाँ पर पुरातात्विक स्थल है, तो प्राचीन लोहे सामग्रियाँ मिली हैं, एक नंबर ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पुरातात्विक महत्व के स्थल और उनसे संबंधित जिलों के युग्म में देखने कौन सा सही नहीं है। नगर टोंक में है, सुनारी झुंझुनू में है, नगरी चित्तौड़गढ़ में है, कालीबंगा हनुमानगढ़ में है, न कि गंगानगर में है। तो चार नंबर वाला असंगत है, सही नहीं है, कालीबंगा हनुमानगढ़ में है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की प्राचीन सभ्यता आहड़ की खोज किस विद्वान ने की थी? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी पूछ लिया गया है, ये खोज किसने की थी जो आहड़ सभ्यता है उदयपुर के अंदर। तो एक नंबर है आर सी अग्रवाल, दो नंबर कर्नल टोड और तीन नंबर दशरथ शर्मा और चार नंबर पर है आर डी बनर्जी। तो इसका सही आंसर है आर सी अग्रवाल ने जो राजस्थान के अंदर प्राचीन सभ्यता है आहड़ सभ्यता, उसकी खोज की थी आर सी अग्रवाल ने। तो एक नंबर ऑप्शन सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, किस पुरातात्विक स्थल को पूर्व में मालव नगर कहते हैं? किस पुरातात्विक स्थल को पूर्व में मालव नगर कहते हैं? एक नंबर नगर टोंक, दो नंबर नलिया सरसांबर, तीन नंबर सुनारी झुंझुनू, चार नंबर पर है रेड टोंक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नगर टोंक। पुरातात्विक स्थल को पूर्व में मालव नगर कहते थे नगर टोंक को। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मकानों में एक से अधिक चूल्हे किस पुरातात्विक स्थल के उत्खनन से प्राप्त हुए हैं? एक से अधिक चूल्हे जो खाना बनाने के लिए बनाए जाते हैं चूल्हे, वह पुरातात्विक स्थल किस सभ्यता से मिले हैं? तो एक नंबर गणेश्वर, दो नंबर आहड़, तीन नंबर बागोर, चार नंबर पर है बेराट। तो आहड़ सभ्यता से मिले हैं एक से अधिक लगभग छः चूल्हे मिले हैं, ठीक है। छह चूल्हों के पुरातात्विक स्थल जो हमें अवशेष मिले हैं आहड़ सभ्यता के अंदर। आहड़ सभ्यता कहाँ पर है? उदयपुर में है। उसके बाद में है गिलुंड सभ्यता थी। गिलुंड सभ्यता क्या थी? कांस्य युगीन, लोहे युगीन, पाषाणकालिक और ताम्र युगीन। तो गिलुंड सभ्यता है वो राजसमंद में है और ये ताम्र युगीन है। चार नंबर ऑप्शन है ना, ताम्र युगीन, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, जोते हुए खेत के सबसे प्राचीन प्रमाण कहाँ पर मिले? कई बार एग्जाम में पूछा गया है कौन सी फसल थी, तो फसल मैं पहले बताऊंगा, गेहूं और जौ। गेहूं प्लस जौ, गेहूं और जौ की फसलें मिली है हनुमानगढ़ के अंदर, कालीबंगा सभ्यता के अंदर, ठीक है। यहाँ पर जोते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। कालीबंगा हो जाएगा इसका आंसर। आज के क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में बता देना। साथ ही आप सीईटी की तैयारी करते हैं चैनल सब्सक्राइब कर लेना, और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको धीरे धीरे बताने वाले हैं, आप चैनल के साथ जरूर जुड़े। Thanks for watching, आपका दिन शुभ हो।